हेलो विद्यार्थी मित्रों, future academy में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में चैप्टर नंबर फोर्टीन है, मेरी माँ। ओके, उसका एक्सरसाइज देखने वाले हैं, पूरे स्वाध्याय को हम देखने वाले हैं। ये वाला पार्ट वन है। पार्ट टू को देखने के लिए आप एंड स्क्रीन पर लास्ट में जब वीडियो खत्म होगा तो एंड स्क्रीन पर आपको पार्ट टू मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपने मेरी माँ चैप्टर अगर पढ़ा नहीं है तो यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, ऊपर जो आई बटन दिखाई दे रहा है वहाँ पर क्लिक करोगे तो ये पूरा चैप्टर आपको पढ़ने को मिल जाएगा। फिर एक्सरसाइज कीजिए तो ज़्यादा समझ में आ जाएगा, आप इजीली समझ सकते हो। इसलिए कह रही हूँ कि पहले चैप्टर पढ़िए फिर एक्सरसाइज कीजिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। वन नंबर वन देखते हैं हम। बिस्मिल की माताजी का सबसे बड़ा आदेश क्या था? उन्होंने क्या आदेश किया था या फिर उन्होंने बिस्मिल को क्या कहा था? तो इसका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो, बिस्मिल की माताजी का सबसे बड़ा आदेश था कि बिस्मिल के द्वारा किसी की प्राण हानि न हो। उनकी इच्छा थी कि तो कोई भी काम करे, स्वतंत्र सेनानी थे, पता था उनको, तो उनका इच्छा यह था कि आ, उनके द्वारा किसी की प्राण हानि न हो, बाकी वो जो काम करना चाहे वो कर सकते हैं। नंबर टू यहाँ पे है, बिस्मिल की एकमात्र इच्छा क्या थी? उनकी माताजी की इच्छा तो हमने देख ली, अब उनकी एकमात्र इच्छा क्या थी? तो इसका उत्तर आता है, बिस्मिल की एकमात्र इच्छा एक बार श्रद्धापूर्वक अपनी माँ के चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बनाने की थी। अब आपको पता है कि वो स्वतंत्र सेनानी थे, क्रांतिकारी थे, तो इस वजह से उनको जेल में बंद कर दिया जाता है। उस वक्त वो अपनी आत्मकथा लिखते हैं और किसी तरीके से वो उस पुस्तक को बाहर भिजवाते हैं, अदरवाइज वो हमें पता भी नहीं चलता कि उनके साथ क्या-क्या हुआ था, उनकी आत्मकथा हमारे पास नहीं आती। तो यहाँ पे उन्होंने अपनी इच्छा बताई है कि मेरी इच्छा थी कि श्रद्धापूर्वक अपनी माँ के चरणों की सेवा कर सकूँ और अपने जीवन को सफल बनानू, बना सकूँ, ऐसी उनकी एकमात्र इच्छा थी। नंबर थ्री, बिस्मिल ने वकालतनामे में हस्ताक्षर क्यों नहीं किए? यहाँ पे वकील जब उनको कहता है कि भाई कर दो ना हस्ताक्षर, क्या फर्क पड़ता है, तो वो क्यों नहीं करते? तो इसका उत्तर आता है, वकील साहब ने बिस्मिल को वकालतनामे में उनके पिताजी के हस्ताक्षर करने के लिए कहा तो यह काम उन्हें धर्म विरुद्ध लगा, इसलिए उन्होंने वकालतनामे में दस्तखत नहीं किए। तो यहाँ पे उनको लगता है कि मैं अपने पिताजी के हस्ताक्षर नहीं कर सकता, ये धर्म के विरुद्ध है, यानी ये काम गलत है, और वो कभी गलत काम नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने वकालतनामे में हस्ताक्षर नहीं किए। देन नंबर फोर है यहाँ पे, बिस्मिल की माताजी के विचार पहले की अपेक्षा अधिक उदार कब हो गए थे? यानी पहले जो वो काइंड पर्सन थी, यानी उदार व्यक्ति तो थी, लेकिन उनके विचार अधिक उदार कब हो जाते हैं तो इसका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। बिस्मिल की माताजी ने जब पढ़ना लिखना सीख लिया था और वह देवनागरी पुस्तकों को पढ़ने लगी थी, तब उनके विचार पहले की अपेक्षा अधिक उदार हो गए थे। पुस्तक हमारे जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं, हमारे बिहेवियर को, हमारे सोचने के तरीकों को चेंज कर सकते हैं। इसलिए यहाँ यहाँ पे ये एग्ज़ाम्पल ये कि बिस्मिल की माताजी पहले उदार थी, लेकिन उससे पुस्तक पढ़ने के बाद अधिक उदार हो जाती है। देवनागरी लिपि में जो पुस्तकें लिखी गई थी, उन्होंने पढ़ना शुरू किया और वो पढ़कर उनके अंदर और ज़्यादा उदारता आ जाती है। तो ये बात यहाँ पे आपको लिखनी है, ठीक है। देन नेक्स्ट यहाँ पे आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए, यानी दो तीन वाक्यों में आपको उत्तर लिखने हैं। नंबर वन यहाँ पे है, बिस्मिल को अपनी एकमात्र इच्छा क्यों पूरी होती दिखाई नहीं दे रही थी? उनकी एकमात्र इच्छा क्या थी? अपनी माता की सेवा करना और अपने जीवन को सफल बनाना, उनकी ये सेवा इच्छा थी। लेकिन ये पूरी क्यों नहीं हो रही, ऐसा उनको दिखाई दे रहा था कि ये इच्छा पूरी नहीं होने वाली है। तो इसका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। बिस्मिल की एकमात्र इच्छा थी कि एक बार अपनी माँ के चरणों की श्रद्धापूर्वक सेवा करके अपने जीवन को सफल बनाना, पर उनकी यह इच्छा जो थी वो पूरी होती नहीं दिखाई दे रही थी, क्योंकि उन्हें फांसी की सज़ा हुई थी और वे जेल में थे। अब वो फांसी की सज़ा हो चुकी थी, उनको जेल में थे, तो वो बाहर तो नहीं निकल सकते और उनकी माँ अताश्री जो थी वो अंदर नहीं आ सकती थी। तो इस वजह से उनको ये लग रहा था कि मेरी जो एकमात्र इच्छा है जीवन की वो पूरी होती हुई मुझे दिखाई नहीं दे रही है। ओके, तो यही आपको लिखना है। नंबर टू यहाँ पे है, अंतिम समय के लिए बिस्मिल अपनी माँ से क्या वर मांगते हैं? तो यहाँ पे उसका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो, अंतिम समय के लिए बिस्मिल अपनी माँ से यह वरदान मांगते हैं कि उन्हें ऐसा वर दे कि अंतिम समय में भी उनका हृदय किसी प्रकार विचलित न हो और वे माँ के चरण कमलों को प्रणाम कर परमात्मा का स्मरण करते हुए शरीर त्याग कर सके। जब उनको फांसी लगने वाली थी तो वो जो लास्ट टाइम बचा था उस वक्त वो ऐसे अपनी माँ से वरदान मांगते हैं कि मुझे ऐसा आशीष दो कि अंतिम समय जब आए, जब मुझे फांसी लगने वाली है और यहाँ पे ये जब लास्ट मोमेंट जब आएगा, अंतिम समय जब आएगा, तब मेरा हृदय किसी प्रकार से विचलित ना हो, मेरे मन में कभी कोई ऐसा ख्याल ना आए या डर ना आए, फिर मैं ऐसे सोचने ना लगूँ कि ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ। ओके, और यहाँ पे वो अपने माँ के चरण कमलों को प्रणाम कर परमात्मा का स्मरण करते करते शरीर को त्याग कर सके, ऐसा वो आशीर्वाद अपनी माँ के पास मांगते हैं। ठीक है, देन नंबर थ्री यहाँ पे है, गुरु गोविंद सिंह जी की पत्नी ने अपने पुत्रों के बलिदान पर मिठाई क्यों बांटी? ये भी जब चैप्टर खत्म होता है तब ये भी एग्जाम्पल दिया गया है, तो यहाँ पे आप इसका उत्तर लिख सकते हो।
गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्रों ने गुरु के नाम पर धर्म की रक्षा करते हुए अपने प्राण त्यागे थे। जब गुरु गोविंद सिंह जी की पत्नी ने यह खबर सुनी तो उनका सिर गर्व से ऊँचा हो गया। उन्होंने इसी खुशी में लोगों में मिठाई बांटी। तो यहाँ पे गुरु गोविंद सिंह जी की जो पत्नी थी वो यह सुनकर खुश होती है कि मेरे जो पुत्र है वो धर्म की रक्षा करते हुए बलिदान दे रहे हैं, अपने प्राण त्याग रहे हैं। आज भी अगर जब हमारे बॉर्डर पर जवान शहीद होते हैं तो उनके परिवार वाले, माता होती है, उनकी बेटी या फिर पत्नी या फिर पिता जो भी भाई है, वो भी अपने आप पर, अपने भाई पर या शहीद हुए जवान पर प्राउड फील करते हैं। उनको अच्छा लगता है ये सुन के कि उन्होंने, उनके बेटों ने देश की रक्षा करते हुए बलिदान दिया है, वो ऐसे ही नहीं मरे। तो ये यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है गुरु गोविंद सिंह जी की जो पत्नी थी वो इस खुशी में मिठाई बांट रही थी कि उनके पुत्र धर्म के लिए, धर्म की रक्षा करने के लिए अपने प्राण त्याग रहे थे। ठीक है, देन नेक्स्ट यहाँ पे है नंबर फोर, बिस्मिल की माँ ने शिक्षा प्राप्त करने के लिए क्या-क्या प्रयत्न किए। अब जब उनको शिक्षा प्राप्त करनी थी, उनको एजुकेशन लेना था, तो उन्होंने क्या-क्या प्रयत्न किए आप लिख सकते हो। बिस्मिल की माँ पहले पढ़ी लिखी नहीं थी। बिस्मिल के जन्म के पाँच सात साल बाद उन्होंने हिंदी पढ़ना शुरू किया था। मोहल्ले की अपनी घर के घर पर आने वाली शिक्षित सखी सहेलियों से वे अक्षर बोध करती थी। घर के कामकाज से जो समय मिल जाता उसी में उनका पढ़ना लिखना होता था। इस तरह अपने परिश्रम के बल पर थोड़े ही दिनों में वे देवनागरी पुस्तकों का अध्ययन करने लगी थी। तो यहाँ पे बिस्मिल की जो माँ थी उन्होंने पहले पढ़ी लिखी नहीं थी और जब उनका बेटा बिस्मिल, रामप्रसाद बिस्मिल जो है वो पाँच सात साल के हो जाते हैं तब वो पढ़ना लिखना शुरू करती है, हिंदी को पढ़ना शुरू करती है। और जब उनके मोहल्ले में जो उनकी सखी सहेलियाँ थी जो पढ़ी लिखी थी उनके पास वो अक्षर बोध करती थी, यानी उनसे सीखती थी। और जब काम, घर का काम काज सारा खत्म हो जाता और जो समय बचता था उस समय में वो पढ़ना लिखने का जो काम था वो करती थी। और इस तरह परिश्रम, ज़्यादा परिश्रम, अथक परिश्रम करके उन्होंने थोड़े ही दिनों में देवनागरी पुस्तकों का अध्ययन करने लगी थी। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पार्ट वन खत्म करते हैं हम। इस स्वाध्याय का जो दूसरा भाग है वो अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में हम पोस्ट करने वाले हैं, तो आप ज़रूर देखिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। This is a future academy और मिलते हैं नए सेशन में नए वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर, बाय।